Hello students and welcome to my YouTube channel Engineers Stop. और आज हम लोग देखेंगे what are different types of delay in computer network. ठीक है, तो आ, ये जो transmission delay है, propagation delay है, इस पे आपको बहुत सारे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने को मिलते हैं। स्पेशली जब आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठते हैं तो आपको घुमा फिरा के transmission delay and propagation delay की बहुत ज़रूरत पड़ती है। लेकिन क्योंकि हम डिले, कौन-कौन सा डिले अकर होता है जब किसी भी पैकेट को ट्रांसमिट किया जाता है नेटवर्क में, उसके बारे में बात करें, इसलिए हम सा, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि what is transmission delay, what is propagation delay, what is queuing delay and what is processing delay. ठीक है, तो चलिए हम लोग transmission delay से स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो what is transmission delay, तो पहले आप इसके लिए स्ट्रक्चर समझिए कि मान लीजिए हमारे पास ये सोर्स है, ए है, ठीक है, ये एक सिस्टम है जहाँ से हम डेटा को सेंड, सेंड कर रहे हैं, तो इसे हम कह रहे हैं सोर्स। ठीक है, नेटवर्क में हमने सेंड करना है, और ये है हमारा डेस्टिनेशन। तो फिलहाल एक पैकेट है, ठीक है, मान लीजिए ये 16 बिट का है, ठीक है, 16 बिट का पैकेट है, तो transmission delay क्या होता है, जो भी टाइम ये जो पैकेट है ना, इसकी सारे बिट्स को, ये जो आपका ट्रांसमिशन मीडियम है, ये क्या है, हमारा ट्रांसमिशन मीडियम है, ठीक है, ट्रांसमिशन मीडियम। तो ये जो आपका पैकेट है, है ना, इस पूरे पूरे पैकेट को आपके ट्रांसमिशन मीडियम में रखने में जो समय लगा है उसे हम क्या कहते हैं, ट्रांस, transmission delay. ठीक है, मीन्स बिट बाय बिट जो डेटा है वो सोर्स से ट्रांसमिशन लिंक पे आता है। तो जितना भी, जो भी पैकेट साइज है, 16 बिट, 32 बिट्स, जो भी साइज है, सारे, सारी बिट्स जो है एक पैकेट की, उसको आपके ट्रांसमिशन मीडियम पे रखने में जो समय लगता है उसे हम क्या कहते हैं, transmission delay. ठीक है, तो डेफिनेशन पे आए, so time taken to put the data packet on to the transmission link. ठीक है, डेटा के सारे बिट्स को ए टू जेड 16 बिट है तो 16 टू 16 बिट्स को आपको ट्रांसमिशन लिंक पे या ट्रांसमिशन मीडियम पे रखने पे जो भी टाइम लगा है, जो भी डिले हुआ है, उसे हम क्या कहते हैं, transmission delay. ठीक है, transmission delay कह लीजिए या ट्रांसमिशन टाइम कह लीजिए, दोनों एक ही बात है। ठीक है, अब transmission delay किन किन चीज़ों पे डिपेंड करता है भाई, एक बात तो सिंपल सी है कि जितना ज़्यादा आपका पैकेट का लेंथ होगा, जितना ज़्यादा बड़ा आपका पैकेट होगा, उतना ही ज़्यादा उसको ट्रांसमिशन में समय लगेगा। भाई 16 बिट का है तो कम समय लेगा, 32 बिट है तो उससे ज़्यादा समय लेगा, 64 है और ज़्यादा है, तो मतलब जो transmission delay is proportional to the length और you can say size of the data packet जिसे आप ट्रांसमिशन लिंक पे रख रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा transmission delay depends on the bandwidth. ठीक है, it is inversely proportional to the bandwidth. ठीक है, सो अगर आप transmission delay का फॉर्मूला बनाना चाहें तो ये क्या बनेगा, transmission delay is equals to length और size of packet, length upon bandwidth, ठीक है। तो इसे हम शॉर्ट में अगर लिखें T D is equals to L by B, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला होता है to find the transmission delay. और कहीं अगर आपको टी टी मिले तब भी आपको नहीं घबराना है, एल बाई बी ही कहते हैं, ठीक है। So transmission delay is proportional to L, ठीक है, and inversely proportional to the bandwidth, ठीक है, और स्पीड, ठीक है। चलिए अब हम लोग स्पीड नहीं, एक्चुअली बैंडविड्थ ही मान के चले, आ, वो तो अलग हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करते हैं व्हाट इज propagation delay, ठीक है। तो propagation delay, पहले यहाँ पे एक चीज़ मैं करेक्ट कर दूँ, time taken for the last bit, ठीक। देखिए transmission delay हुआ, हमने यहाँ से हमारा सोर्स था, ठीक है, सोर्स ने पैकेट, इसका, इसके पास जो पैकेट था जिसे इसे डेस्टिनेशन को भेजना था, ठीक है, उसने क्या करा, transmission delay को यूज़ करते हुए या transmission delay लेते हुए इसने क्या करा, इस पूरे पैकेट को यहाँ पे ट्रांसमिशन लिंक पे रख दिया, ठीक। ट्रांसमिशन लिंक पे आने के बाद जो ये जो पैकेट्स है भाई, जो डेटा है वो बिट बाय बिट ट्रैवल ही करेगा ट्रांसमिशन मीडियम पे, ये आपका ट्रांसमिशन लिंक है, ठीक है। तो इसकी जो लास्ट बिट है, ठीक है, वो लास्ट बिट के रिसीवर तक पहुँचने में जो टाइम लगेगा, भाई bit by bit data travel हो रहा है, मान लीजिए 16 बिट का डेटा है, 16 बिट का पैकेट है जिसे आपने नेटवर्क में ट्रांसमिट किया है, ठीक है, तो इसकी जो सिक्सटीन्थ बिट है, मींस लास्ट बिट को सेंडर से रिसीवर तक पहुँचने में जो समय लगेगा उसे हम क्या कहेंगे, propagation delay, ठीक है। देखिए इसे हम क्या कहते हैं, time taken for the bit to last bit to travel from the sender to receiver end of the link is called the propagation delay, ठीक है। मींस आपका पैकेट यहाँ से लेके यहाँ तक ट्रैवल किया और उसकी भी लास्ट बिट को आपको कंसीडर करना है। ये नहीं कि आपका 16 बिट का पैकेट है, फर्स्ट बिट जैसे ही पहुँची आपने मान लिया कि पैकेट डिलीवर हो गया, नहीं, ऐसा नहीं है। जो आपके पैकेट का जो लास्ट बिट है, मीन्स सिक्सटीन, सिक्सटीन्थ बिट को यहाँ तक पहुँचने में जो समय लगा है, ट्रांसमिशन मीडियम पे रखा गया, जब उसने मतलब स्टार्टिंग से ट्रांसमिशन मीडियम पे पहुँचने से लेके उसकी लास्ट बिट को रिसीवर तक पहुँचने में जो समय लगा हुआ है उसे हम कहते हैं propagation delay. और डेफिनेशन भी यही कह रही है, the time taken for, for last bit, not one bit, for last bit to travel from the sender to receiver end of the link is called the propagation delay. Last bit इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उसके पहले जो, uh, 1 टू 15 बिट था पैकेट का वो ऑलरेडी वहां पहुंच चुका होगा। तो अगर हम propagation delay की बात करें तो propagation delay आपका किस चीज़ पर डिपेंड करता है, is proportional to the distance between sender and receiver, ठीक है। तो distance and the propagation delay is inversely proportional to transmission speed, ठीक है। तो इन दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। और इसको अगर आप, अ, लिखना चाहें तो आप कैसे लिखेंगे, propagation delay is equals to what, D by V, ठीक है, distance upon velocity, transmission speed V से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। So propagation delay is equals to distance upon velocity, आप इसको नोट कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ लिखा है ये distance between sender and receiver upon the transmission speed that is D by V. अब थोड़ा सा एक मैं पॉइंट आपको नोट करा दूं कि जैसे अगर आपको वेलोसिटी, अ, फॉर एयर कहा जाए, ठीक है, तो वेलोसिटी फॉर एयर आपका क्या होगा, three into V is, is equals to three into ten to the power eight. मतलब कुछ चीज़ें फिक्स है जो आपको पता रहनी चाहिए, ये दिस इज फॉर एयर, ठीक है। और अगर आप इसे ऑप्टिकल फाइबर के लिए कंसीडर करना चाहते हैं तो V is equals to, um, 2.1, ये मुझे थोड़ा भूल जाता है, टेन टू द पावर एट ये रहता है, ठीक है। तो फॉर फाइबर ऑप्टिक्स, ठीक है। तो अगर आपको propagation delay कैलकुलेट करने को कहा जाए और आपसे कहा जाए कि जो मीडियम है वो एयर है या फाइबर ऑप्टिक्स है, तो आपको ये पता रहना चाहिए कि अगर मीडियम आपका एयर है तो आपका जो वेलोसिटी होगा वो क्या हो जाएगा, three into ten to power eight, और अगर आप फाइबर ऑप्टिक्स आपको कहा जाता है मीडियम तो आपका जो वेलोसिटी होगा वो two point one into ten to power eight हो जाएगा। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि what is, uh, transmission delay and what is propagation delay, ठीक है। propagation delay जब आपका डेटा पैकेट यहाँ आपने रख दिया और जब उसने ट्रैवल करना शुरू किया तो सबसे पहले फर्स्ट बिट पहुंची होगी, तो हम कह रहे हैं कि यहाँ से डेटा जब इसने ट्रैवल करना शुरू किया उसके बाद जब इसकी लास्ट बिट यहाँ पे रिसीवर के पास पहुंच रही है तो उसे हम propagation delay कह रहे हैं, that is equals to P D is equals to, uh, D by V. और आपका transmission delay क्या होता है, T D is equals to L by B, length upon bandwidth, ठीक है। ओके, अब हम आ जाते हैं queuing delay. तो एक चीज़ आपको हमेशा पता होनी चाहिए कि जब आपका जो, अ, पैकेट है जब वो रिसीवर के पास पहुंचता है तो ऐसा नहीं है वो तुरंत प्रोसेस होने लगता है। तो जो रिसीवर एंड होता है वहाँ पे एक क्यू होता है, ठीक है। तो, अ, queuing delay जब जैसे आपका जो पैकेट है वो रिसीवर के पास पहुंच गया, ठीक है, रिसीवर के पास पहुंच गया, उसके बाद पैकेट को जितना देर प्रोसेसिंग के लिए वेट करना पड़ा उसे हम क्या कहते हैं, queuing delay, ठीक है। तो queuing delay की बात करें या फिर processing delay, मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर रही हूँ कि आपका ये जो queuing delay है, ठीक है, एंड processing delay, इसके लिए आपके पास कोई फिक्स फॉर्मूला कुछ भी नहीं है, ये कंप्लीटली डिपेंड करता है प्रोसेसर स्पीड पे, ठीक है, आपके प्रोसेसर स्पीड पे ये दोनों डिले डिपेंड करते हैं। इसके लिए हमारे पास कोई स्पेसिफिक फार्मूला नहीं है, ये डिफरेंट फैक्टर्स पे डिपेंड करते हैं, राइट। तो queuing delay हम कह रहे हैं कि मान लीजिए पैकेट आपका propagation delay को का यूज़ करते हुए या propagation delay लगा, आपका जो पैकेट है वो डेस्टिनेशन तक पहुंच गया। डेस्टिनेशन के पर पहुंचने के बाद पैकेट तुरंत प्रोसेस नहीं होने लगता, उसे कुछ टाइम क्यू में रह के वेट करना पड़ता है। क्यू कह लीजिए या कहीं-कहीं आपको टर्म मिलेगा बफर, ठीक है, तो आपका बफर में वो डेटा वेट करता रहता है, ठीक है, और उसके बाद उसकी प्रोसेसिंग होती है। तो जितना टाइम डेस्टिनेशन पे पहुंचा उसके बाद उसको प्रोसेसिंग के लिए जब उठाया गया तो जो वो उसका वेटिंग टाइम था उसे हम क्या कहते हैं, queuing delay, जिसे हमने क्यू में स्टोर करके रखा था। So time spent by data packet waiting in the queue before it taken for execution is called queuing delay, ठीक है। And it depends on the congestion in network. बहुत सारे फैक्टर्स हैं, कंजेशन की बात कर लीजिए आप, क्यू लेंथ की बात कर लीजिए, ठीक है, मतलब आपका जो क्यू है वो क्यू का साइज़ क्या है, प्रोसेसर की स्पीड क्या है, इन सारी चीज़ों पे आपका queuing delay डिपेंड करता है, ठीक है। तो अब आ जाते हैं हम लोग processing delay पे। तो ऑब्वियस सी बात है, नाम से ही पता चल रहा है, एक पैकेट को प्रोसेस करने में जो भी टाइम लग रहा है उसे हम processing delay कहते हैं। And again it completely depends on the processing processor speed, right. अब अगर आपके दिमाग में आए कि यहाँ पे क्या-क्या फैक्टर्स को कंसीडर किया जाता है, तो जैसे प्रोसेसिंग के टाइम पे कुछ चीज़ें डिसाइड की जाती हैं, लाइक राउटिंग डिसीजन, ठीक है, राउटिंग डिसीजंस लिए जाते हैं, ठीक है। आप टीटीएल को अपडेट करते हैं, time to live TTL update किया जाता है पैकेट का, ठीक है। उसके बाद आ, हम एरर वेरिफिकेशन करते हैं, ठीक है, एरर वगैरह चेकिंग होती है, means we perform the header checksum calculation, ठीक है, एरर वगैरह है तो हम उसको चेक कर पाए। डिसीजन मेकिंग करते हैं रिलेटेड टू राउटिंग, कि मीन्स हमें पैकेट को कहाँ फॉरवर्ड करना है, और हेडर वगैरह चेक करते हैं। तो ये सारे आपके प्रोसेसिंग का पार्ट होते हैं and it depends on the speed of processor and the processing of the data packet helps in detecting the bit level errors that occur during the transmission, ठीक है। तो अब अगर मैं इसको समराइज़ करूं, जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है जो मुझे बात करनी है कि किसी भी पैकेट को जब आप नेटवर्क में शेयर करते हैं, सेंड करते हैं, तो उसको सोर्स से लेके डेस्टिनेशन तक जाने में टोटल टाइम क्या लगता है, total delay in sending one data packet और end to end time is equals to transmission delay, जिसके लिए आपके पास फॉर्मूला है that is equals to length upon bandwidth, ठीक है, propagation delay distance upon velocity, queuing delay, ठीक है, जिसके लिए हमारे पास कोई डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं है, and processing delay and most of the cases में हम इसको नेग्लिजिबल टाइम मान के चलते हैं कि बहुत थोड़ा टाइम लगा होगा, हम इसलिए कंसीडर नहीं करते, बट बट स्टिल आपको पता होना चाहिए कि इन केस अगर आपको ये दिया जाए क्वेश्चन में तो आप इसको कर पाए, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको कोई पॉइंट है जिस पे आपको डाउट है, कुछ पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। और एक मुझे याद आ रहा है, एक राउंड ट्रिप टाइम होता है, है ना, राउंड ट्रिप टाइम, ठीक है। कई बार आपको इनडायरेक्टली दिया जाता है कि क्वेश्चन में propagation delay ना देके आपको राउंड ट्रिप टाइम दे दिया जाता है, तो round trip time is equals to two into propagation delay होता है, ठीक है। तो इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा कि अगर आप propagation delay को टू से मल्टीप्लाई कर दें तो उसे हम क्या कहते हैं, राउंड ट्रिप टाइम, ठीक है। तो ये सारे डिलेज होते हैं। तो टोटल डिले फाइंड करने के लिए हमें राउंड ट्रिप की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको कहीं अगर इनडायरेक्टली आपको कहीं propagation delay की ज़रूरत है और आपको टाइम राउंड ट्रिप टाइम दिया हुआ है तो आप इस फॉर्मूला का यूज़ करते हुए फाइंड कर सकते हैं। Means T P is equals to round trip time upon two, ठीक है। So this is all about the different type of delay like transmission delay, जो इंपॉर्टेंट है मैं उसकी बात कर रही हूँ। transmission delay हुआ आपका, propagation delay हुआ, बाकी इन दोनों फैक्टर्स को आपको जानते रहना है, ठीक है। So thank you guys, thank you for watching, keep watching my videos. अगर कुछ सजेशंस हो तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और अगर आपको ये आ, मेरे नोट्स चाहिए हो तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, that's all for today, thank you, keep watching.